हेलो स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि प्लेटो न केवल यूनान का अपितु समूचे पश्चिमी जगत का प्रथम राजनीतिक दार्शनिक क्यों माना जाता है। उसके इन विचारों के पश्चात हम थोड़ा सा थोड़ी सी नज़र उसके जीवन परिचय पर डालते हैं कि किन परिस्थितियों के परिणाम स्वरूप प्लेटो के जीवन में परिवर्तन आए और वो एक आदर्श शासन का पक्षपात, पक्षपाती बना। क्यों उसने लोकतंत्र जैसी शासन व्यवस्था का विरोध किया या उसके दुष्परिणामों को उजागर किया। देखिए, उसके हम जीवन परिचय पर सबसे पहले जन्म पर आते हैं। तो प्लेटो का जन्म एथेंस के एक प्राचीन समृद्ध कुल में हुआ था, लगभग चार सौ अट्ठाईस से सत्ताईस ईसा पूर्व। उसके पिता का नाम एरिस्तोन एवं माता का नाम पेरिथियोन था। उसके पितर एरिस्तोन की वंशावली एथेंस के प्राचीन राजाओं में हुई तथा पोदिसन देवता तक उसकी पहुँचती है। मतलब एक तरह से हम ये, ये कह सकते हैं कि उसकी वंशावली पोदिसन नामक देवता से वो लोग कहते हैं कि वहाँ से उनकी वंश की उत्पत्ति हुई। और मातृकुल का जो संबंध था वो एथेंस में प्रसिद्ध कानूनों का निर्माण करने वाले सोलन वंश से था। प्लेटो का वास्तविक नाम एरिस्टोक्लीज था, है ना। एरिस्टोक्लीज का मतलब होता है एक चौड़ा चपटा, मतलब मजबूत कदकाठी का जो व्यक्ति होता है ना, उसको बोलते हैं, क्योंकि उसके कंधे भरे हुए और चौड़े थे। इसी कारण उसके जो व्यायाम के शिक्षक शिक्षक थे उन्हें उन्हें प्लातोन कहना शुरू किया, क्योंकि प्लेटो का अर्थ होता है चौड़ा चपटा। प्लेटो शब्द का शुद्ध यूनानी उच्चारण प्लातोन है। अरबी में इसी का विकृत रूप फिर अफलातून हो गया और धीरे धीरे प्लातोन के स्थान पर कालांतर में प्लेटो शब्द का ही प्रयोग हम करते हैं। प्लेटो, प्लाटून, अफलातून, है ना। अफलातून मतलब एक वही मजबूत या कदकाठी वाला व्यक्ति या एक कहते हैं ना चौड़ा चौड़ा चौड़े कंधे वाला और मजबूत व्यक्ति जो होता है उसको अफलातून बोलते हैं। तो इस तरह से एरिस्तोन से प्लातोन से प्लेटो तक हम प्लेटो तक उसका नाम अफलातून और प्लेट प्लातून और प्लेटो ही हम जानते हैं और प्लेटो ही हम पढ़ते हैं उसको आगे जाकर। तो इस तरह से उसके नाम का अर्थ है। दूसरा है कि देखो युवावस्था से ही प्लेटो एक क्रांतिकारी विचारों से ओतप्रोत था।
और ज़्यादातर युवकों की भांति भांति वह भी यह समझता था कि उसका जन्म सक्रिय राजनीति के लिए हुआ है। ज़्यादातर लोग जो कह सोचते हैं ना कि भाई मैं राजनीति के लिए ही बना हूँ, वो भी उसके दिमाग में भी ये था कि मैं सक्रिय राजनीति में भाग लूँगा या मेरा जन्म भी सक्रिय राजनीति के लिए ही हुआ है। तो अपने जीवन के संध्या काल में प्लेटो ने स्वयं लिखा भी है इस बात को कि युवावस्था में अन्य युवकों की तरह मैं भी, मैंने भी सोचा था कि बालिग होते ही मैं राजनीति में सक्रिय रूप से भाग लूँगा। लेकिन कहते हैं ना कि कहने से कुछ नहीं होता, जो विधि का विधान होता है वही होता है। तो प्लेटो एक कुशल राजनीतिज्ञ तो नहीं बन सके, लेकिन एक महान राजनीतिक दार्शनिक ज़रूर बन गए, है ना? क्यों? क्योंकि जिस समय एथेंस में प्लेटो का जन्म हुआ था, वह यूनान का उस समय सबसे महान नगर राज्य हुआ करता था एथेंस। परंतु जैसे जैसे प्लेटो की आयु बढ़ती गई, उसने एथेंस का स्पार्टा के साथ लगभग तीस वर्षों तक पेलोपोनेसिया के युद्ध में मतलब आपस में लड़ते हुए देखा है एथेंस को और स्पार्टा को। इनका तीस वर्षों तक लगातार युद्ध चलता रहा। और अंत में क्या होता है कि उसका स्पार्टा जो है वो हार जाता है। साथ में ही एथेंस की, सॉरी, एथेंस हार जाता है। और एथेंस की हार होने पर वहाँ के जो प्रजातंत्र की कमर है वो टूट जाती है। उसके बाद एक क्रांति ने एथेंस में प्रचलित प्रजातंत्र को उखाड़ फेंकना, फेंका और उसके स्थान पर तीस व्यक्तियों का शासन स्थापित हुआ, जिसमें प्लेटो को भी कहा कि भाई आप भी शामिल हो जाओ। हालाँकि बाद में वो भी ख़त्म हो गया और एक एक हिंसक क्रांति दोबारा भी हुई। तीस व्यक्तियों का जो शासन था उसमें क्रूर, हिंसक एवं दमनपूर्ण क्रियाकलापों को देखकर उसका मन एक तरह से खोलने लगा, मन दुखी होने लगा, खून खोलने लगा और उसे राजनीति से विरक्ति होने लग गई। शीघ्र ही उसने दूसरी क्रांति के द्वारा तीस व्यक्तियों का जो शासन मंडल था उसको समाप्त कर दिया गया और प्रजातंत्र की दोबारा स्थापना की गई। शुरू में तो प्लेटो ने इस शासन का स्वागत किया, परंतु शीघ्र ही उसके इस तरह के कार्यकलापों को देखकर उसके मन में, प्लेटो के मन में राजनीति से संन्यास लेने की का विचार आया। और क्यों? क्योंकि देखो, लोकतंत्र कहने को बहुत अच्छी शासन व्यवस्था है, लेकिन चूँकि सुकरात जो प्लेटो के गुरु थे, है ना, उन्हों को उनको सुकरात को उसी प्रजातांत्रिक व्यवस्था में मृत्युदंड सहना पड़ा था बिना किसी दोष के। तो इस प्रकार ये जो घटनाक्रम हुआ था कि लोकतंत्र में, क्यों क्यों? क्योंकि सुकरात क्या कहते हैं कि सद्गुण ही ज्ञान है, है ना, और बुद्धिमान व्यक्तियों का शासन होना चाहिए। लोकतंत्र किसका शासन है? भीड़ का शासन है, बहुमत का शासन है, कि जिस व्यक्ति के एक मत ज़्यादा आ गया मतलब बहुमत हो गया और वो व्यक्ति जीत जाता है, वो व्यक्ति शासन करता है। चाहे बहुमत में मत देने वाले व्यक्ति योग्य हों, चाहे ना हो, जीतने वाला व्यक्ति चाहे योग्य हो, चाहे ना हो। तो इस प्रकार से सुकरात को जब लोकतंत्र में, लोकतांत्रिक व्यवस्था में मृत्युदंड दिया गया था तो इस दुर्घटना का कह सकते हैं, इस घटना का प्लेटो के मन मस्तिष्क पर ऐसा प्रभाव पड़ा कि उसको लोकतांत्रिक व्यवस्था बिल्कुल बेकार लगने लगी। फिर सोचा, भाई फिर दिमाग में एक चीज़ आती है कि जब लोकतांत्रिक व्यवस्था गलत है तो फिर अच्छी व्यवस्था क्या हो सकती है? है ना? तो इस प्रकार लोकतांत्रिक व्यवस्था की बजाय उसने फिर एक आदर्श राज्य की कल्पना की थी कि आदर्श राज्य लोकतंत्र व्यवस्था नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इसमें बुद्धि का कोई शासन नहीं है, सद्गुण का कोई मतलब नहीं है, सत है ना केवल एक भीड़ का शासन है, चाहे भीड़ सही है, चाहे गलत है, चाहे उसमें मूर्खों ने वोट दिया है, चाहे किसी ने भी दिया है, और उस बहुमत के कारण या उस भीड़ के कारण अगर किसी एक बुद्धिमान व्यक्ति को मृत्युदंड देना पड़े तो ऐसी शासन व्यवस्था कोई अच्छी शासन व्यवस्था नहीं हो सकती। तो इस प्रकार से ये जो सुकरात का प्राणदंड की जो सज़ा थी, इस घटना का उसके मस्तिष्क पर बहुत दूरगामी प्रभाव पड़ा और उससे राजनीति से एक तरह से घृणा हो गई। उसके बाद क्या होता है कि प्लेटो लगातार राजनीति, सक्रिय राजनीति से दूर रहते हैं। उन्होंने फिर एक अकादमी खोली जिसमें उन्होंने शिक्षण कार्य का को ही महत्व दिया था। अनुसंधान, प्लेटो की जो अकादमी थी वो वैज्ञानिक अनुसंधान का एक शिक्षणालय भी हम कह सकते हैं और संस्थान भी कह सकते हैं, दोनों थी। वह वह केवल बौद्धिक प्रशिक्षण का एक केंद्र मात्र नहीं थी, बल्कि यूनान के जीवन को सुधारने के लिए आवश्यक राजनीतिक वैज्ञानिकों तथा शासकों के निर्माण की कार्यशाला थी, ये हम कह सकते हैं। क्योंकि प्लेटो की अकादमी में गणित और ज्यामिति के अध्ययन को विशिष्ट महत्व दिया गया था। उसमें कहते हैं कि उसके द्वार पर यह लिखा हुआ था कि गणित के ज्ञान के बिना यहाँ कोई प्रवेश करने का अधिकारी नहीं है। तो इस प्रकार इसके अतिरिक्त वहाँ राजनीति विज्ञान, तर्कशास्त्र, आचार शास्त्र, विधि शास्त्र, वनस्पति शास्त्र, मानव शास्त्र आदि अनेकों विषयों की शिक्षाएँ दी जाती थी। और अकादमी की सफलता के संदर्भ में यह ज्ञात होता है कि यह लगभग 900 वर्षों तक ज्ञान की किरणें फैलाती रही। इसे हम पश्चिमी यूनान, पश्चिमी दुनिया का प्रथम विश्वविद्यालय का होने, प्रथम विश्वविद्यालय होने का गौरव भी प्राप्त है। प्लेटो की जो अकादमी थी उसके बारे में कहा जाता है कि वो पश्चिमी दुनिया का प्रथम विश्वविद्यालय था, जिसमें सारे विषयों की शिक्षा दी जाती थी, एक योग्य शासक बनने की शिक्षा दी जाती थी, व्यक्ति को एक अच्छा व्यक्ति बनने की शिक्षा दी जाती थी। तो इस प्रकार से प्लेटो ने फिर बहुत सारी कहते हैं कि छत्तीस या अड़तीस ग्रंथों की रचना भी की थी, जिसमें कुछ प्रमाणिक ग्रंथ केवल 28 हैं उसके। उन सभी प्रमाणिक ग्रंथों का यूनानी संस्करण दो हज़ार छः सौ बासठ पृष्ठों में प्रकाशित भी हुआ। इसमें कुछ महत्वपूर्ण हैं, जैसे Apology, Crito, Protagoras, Meno, Republic, Statesman और सबसे लास्ट में जो उसने लिखी थी वो है the laws. तो इस प्रकार प्लेटो ने एक बहुत सारे ग्रंथों की रचना की थी। अंतिम पुस्तक उसकी लॉज थी। प्लेटो लॉज के बारे में कहा जाता है कि यह पुस्तक उसकी अंतिम पुस्तक थी जो उसने अपनी वृद्धावस्था में लिखी, किंतु जिसका प्रकाशन उसकी मृत्यु के एक वर्ष के बाद हुआ था। इसमें आदर्श की जगह व्यवहारिक अनुभव को प्रतिपादित किया गया था, परंतु यह ग्रंथ प्लेटो के सिराक्यूज के अनुभव पर आधारित है, ऐसा माना जाता है। देखो, रिपब्लिक में जहाँ उसने एक आदर्श राज्य की कल्पना का सपना देखा है, एक आदर्श राज्य की कल्पना की है, हम ये कह सकते हैं, वो आदर्श राज्य कहीं ना कहीं जीवन के अंतिम पड़ाव तक आते आते the laws में व्यवहारिकता व्यवहारिकता पर आ जाता है अपने आप। देखिए, इसमें क्या है, जैसे यूथ होता है, स्टूडेंट्स जो होते हैं ना, स्टूडेंट्स का सपना होता है देश कैसा होना चाहिए, शासक कैसा होना चाहिए, राज्य कैसा होना चाहिए। तो उसके सपनों की उड़ान, कल्पनाओं की उड़ान या आदर्शवादिता जिसको हम कहते हैं, एक आइडियल मॉडल जिसको कहते हैं, वो एक उम्र के अनुसार चेंज होता है कि ऐसा होना चाहिए। लेकिन जब जब उम्र, जैसे जैसे उम्र निकलती है या जैसे जैसे परिस्थितियाँ बदलती हैं, तो वही 24 साल का युवा जब चौंसठ साल पे आता है तो उसके विचार उस आदर्श से और उस कल्पना से उतर कर व्यवहारिकता पर आ जाते हैं, चाहे वो जीवन दर्शन की बात हो, चाहे वो शासन व्यवस्था की बात हो, चाहे वो कल्पनाओं की बात हो। तो इसी प्रकार से प्लेटो की अगर हम बात करें तो रिपब्लिक में जो उसके विचार थे वो लॉज में आकर थोड़े चेंज हो जाते हैं। तो इस प्रकार से उसका जीवन एक छोटा सा संक्षिप्त हमने परिचय दिया है प्लेटो के जीवन के बारे में और उसके प्रकाशन के बाद, उसकी पुस्तकों के बारे में या उसकी रचनाओं के बारे में। आगे हम पढ़ेंगे कि प्लेटो की चिंतन की जो पद्धति है वो क्या थी, रिपब्लिक में उसने क्या कहा है और उसके आदर्श राज्य और राजा की जो बात की है या जो चर्चा की है, उसने जो लिखा है, आखिर में वो है क्या, आदर्श राज्य है क्या, न्याय व्यवस्था क्या है, शिक्षा व्यवस्था क्या है, इन सारे बिंदुओं को हम आगे डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।